नमस्कार स्वागत है आपका सीन्यूस भारत में और मैं हूँ आपके साथ जोती श्रिवास्तव सोशल मीडिया इंफ्लूएंसर यानि जो लोग सोशल मीडिया पर जानकारी देने और लोगों को जागरू करने वाली रील बनाते हैं वो अब माला माल होने वाले हैं जी हाँ योगी सरकार ने सोशल मीडिया इंफ्लूएंसर को बड़ी सौगादी है योगी सरकार फेस्बुक, एक्स, इंस्ट्रेग्राम और यूट्यूब जैसी विभिन सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म चलाने वाले और इंफ्लूएंसर्स को उनके सब्सक्राइबर्स या 2024 को मन्जूरी दी गई है जिसके तहट ये फैसला किया गया है ऐसे में आप सोच रही होंगे कि आपको ये पैसे मिलेंगे कैसे तो चलिए आपको विस्तार से योजना के बारे में बताते हैं उत्तर प्रिदेश की योगी आधितिनाथ सरकार ने एलान किया है कि वो सोचल मीडिया इंफ्लूएंसरों को माला माल कर देगी जी हां आठ लाक रुपे महीने तक सोचल मीडिया इंफ्लूएंसर्स कमा सकेंगे कमाई की मिनिमम लिमिट भी दो लाक रुपे रखी गई है हाज बात ये है कि इस सोचल मीडिया इंफ्लूएंसरों को सरकार का गुडगान करना होगा सरकारी योजनाओं की जानकारी देनी होगी वैसे योगी सरकार ने प्रस्ताव में ये बात भी रखी है कि अगर किसी ने राष्ट विरोधी बातों का प्रसार किया तो पैसे छोड़िये जिल भी जाना पड़ सकता है योपी सरकार नई सोशल मीडिया पॉलिसी में राष्ट विरोधी कॉंटेंट डालने पर तीन साल से लेकर उम्रकैद तक की सजा का प्रावधान है इसके लिए बकाइदा रजिस्ट्रेशन भी किया जाएगा बता दे योपी से पहले राजस्थान में भी इस तरह की पॉलसी आई थी तब अशोग गहलोत वहां के मुख्य मंत्री थे अब आप सोच रहे होंगे कि आपको ये पैसे कैसे मिलेंगे इसके लिए क्या क्या करना होगा तो आपको बता दे विज्यापन के लिए आप तभी योगे माने जाएंगे जब आप का चानल प्लाटफॉर्म दो साल से अस्तत्व में हो और साथी दस्तावेज भी अपडेटेड हो विज्यापन के लिए आप तभी योगे माने जाएंगे जबाब पर किसी भी तरीके का कोई आपराधिक मामला दर्ज ना हो और साथ ही आपको शपत पत्र देना होगा रजिस्टर्ट करने के लिए आपको 6 महीने की डिजिटल मीडिया एनालिस्टिक्स रिपोर्ट देनी होगी आपके पास वीडियो पोस्ट या कंटेंट आदी बनाने के लिए खुद के शूटिंग से जुड़े हर एक उपकरन आपके पास होने चाहिए पोल्डर्स, ऑपरेटर्स, डिजिटल मीडिया इंफ्लूएंसर्स और कॉंटेंट राइटर्स या इनसे समबंधित एजेंसी फर्म को रजिस्टर्ट किया जाएगा तो चलिए आपको ये भी बता देते हैं कि इस पॉलिसी के तहत विज्यापन का लाब लेने के लिए कॉंटेंट प्रोवाइडर को कितनी श्रेणियों में बाटा गया है तो आपको बता दे इसे चार श्रेणियों में बाटा गया है फेस्बुक की चार कैटेगिरी कैटेगिरी A सब्सक्राइबर, फॉलोवर्स, 10 लाग, नियूंतम वीडियो, 10 या 20 पोस्ट कैटेगिरी B सब्सक्राइबर, फॉलोवर्स, 5 लाग, वीडियो, 8 या 16 पोस्ट कैटेगिरी C सब्सक्राइबर, फॉलोवर्स, 2 लाग, वीडियो, 6 या 12 पोस्ट कैटेगिरी D सब्सक्राइबर, फॉलोवर्स, 1 लाग, वीडियो, 5 या 10 पोस्ट X की शार, category Category A Subscribers followers 5 लाग, नियुंतम वीडियो 15 या 30 posts Category B Subscribers followers 3 लाग, वीडियो 12 या 30 posts Cela Р abon Subscribers followers 1 लाग, वीडियो 8 या पंद्रा पोस्ट, इंस्टरग्राम की चार काटेगिरी, काटेगिरी A, सब्सक्राइबर्स, फॉलोवर्स पांच लाग वीडियो पांच या तीस पोस्ट, काटेगिरी B, सब्सक्राइबर्स, फॉलोवर्स तीन लाग वीडियो बारा या तीस पोस्ट, काटेगिरी C, सब् सब्सक्राइबर्स फॉलोवर्स एक लाग वीडियो आर्ट या पंद्रा पोस्ट यूट्यूब की चार कैटेगरी कैटेगरी A सब्सक्राइबर्स फॉलोवर्स दस लाग वीडियो बारा कैटेगरी B जाहिर है अगर आप सोशल मीडिया इस्तमाल करते हैं तो ये बात आपको भली भाती पता होगी कि सोशल मीडिया इंफ्लूएंसर्स की कोई राजनीतिक लाइन नहीं होती जो लोग entertainment के लिए content बनाते हैं उन्हें तो इस योजना का जम कर फाइदा मिलेगा लेकिन जो लोग राजनीतिक सामाजिक content के नाम पर पाटी विशेश, व्यक्ती विशेश के लिए काम करते हैं और मौका पाते ही दूसरी तरफ पलट जाते हैं वो इस योजना से जरूर expose हो जाएंगे वैसे हम इस कदम को इस नजरीय से भी देख सकते हैं कि सोशल मीडिया पर यूपी को लेकर क्या कुछ कहा जा रहा है उन सब पर तो सरकार की नजर रहेगी ही साथी राष्ट विरूधी तत्वों की पहचान में भी इस कदम से मदद मिल सकती है जुसका फाइदा सरकार को होगा वैसे अगर आप भी सोशल मीडिया पर रील बनाते हैं तो आपके लिए भी यह अच्छा मौका है पैसे कमाने का खेर आपको हमारी यह दे गई जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट करके जरूर बताईएगा नमस्कार